अरे यार इस लड़की के बाल किते सुन्दर हैं इतने शाइनी स्मूथ और एक मेरे बाल है इतने ड्राइ और रफ क्या करूँ पूछ के देखूं क्या मगर ऐसे कैसे किसी से पूछ लूँ इन जाडू जैसे बालू का तो कुछ नहीं हो सकता क्या दोस्तो आपके साथ भी बिलकुल ऐसे ही होता है मेरे साथ तो पहले बहुत जादा ऐसा होता था जब मेरे बाल देखने बिलकुल ही बेकार लगते थे इतने जादा रूखे सुके बेजान थे कि पस पूछो ही मत बिलकुल कहते है ना जाडू जैसे बाल थे तो जब भी मैं किसी लड़की के बाल देखती थी स्ट्रेट, शाइनी, स्मूथ तो मेरा बन करता था कि इससे मैं पूछ लूँ कि तुम क्या लगाती है उपने बालों में जो तुम्हारे बाल इतने ज़ादा खूबसूरत लग रहे है इतने ज़ादा शाइनी लग रहे हैं, हेल्दी है तो मेरे दिमाग में आता था अब बात यह आती है किसी भी अन्नोन परसन से आप ऐसे सवाल तो पूछ नहीं सकते तो मुझे बहुत ज़ादा टाइम लगा इन सारी ट्रिक्स को जानने के लिए मगर आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगने वाला क्योंकि आप इस दो मिनिट की वीडियो में जान लोगे यह सारी ट्रिक्स कौन सी है जिनको फॉलो करके आप भी अपने बालो को सॉफ्ट, स्मूथ और हेल्दी बना सकते हो जैसे मेरे बन गए है बस दोस्तो आज की इस वीडियो में ख करेंगे डियाईवाई यूज करने में थोड़ा टाइप जाता है मतलब कि थोड़ा टाइप लगता है और इसका रिजर्ट मिलता ज़रूर है मगर इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता आप मार्केट में जाओगे पालर में जाओगे वहाँ हेर स्मूथनिंग करा रहे हो रिबॉंडिंग करा रहे हो तो बहुत ज़ादा पैसे जाते हैं चलो पैसे तो चले गए कुछ दिन के लिए बाल भी खुबसूरत हो जाते हैं मगर उसका side effect आपको नहीं पता कितने ज़ादा hair fall होता है और इन सारे treatment के बाद जो chemical हमारे बालों में जाते हैं कितना ज़ादा हमारे बालों को damage करते हैं कितना ज़ादा dry कर देते हैं बालों को तो इन सारी चीजों से मैं तो बचके रहती हूं और मेरे से बहुत लोग पूछते हैं किया आपने भी hair smoothing या hair rebonding कराई हुई है तो मैं कैती हूँ मैंने कुछ नहीं कराया मैं सिर्फ अपने DIYs, hair oil, shampoo यही सब यूज करती हूँ मेरे बाल बहुत ज़ादा अच्छे बने हुए हैं तो ये सारी tricks क्या हैं तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी एक DIY keratin treatment जो आप घर में असानी से कर सकते हो जिसके लिए सिर्फ आपको एक keratin hair oil चाहिए होगा एक DIY keratin hair mask चाहिए और एक आपको चाहिए keratin shampoo तो इन तीन चीजों से आप घर में keratin treatment कर सकते हो बिना जादा पैसे खर्च किये हुए जो कि आपके बालों को damage भी नहीं करने वाला तो इन सारे चीजों को आप कैसे करोगे इस वीडियो में आप जानोगे मगर रुको रुको दोस्तो जल्दी से आप इस वीडियो को तो देख लोगे मगर मेरी इस वीडियो को प्लीज एक like तो कर दो like तो आप बूल करते ही नहीं हो भूल गए हो comment तो बिल्कुल भी नहीं करते तो comment कर दो कैसी लगी आज की वीडियो और ये बताओ क्या आपने कभी treatment करवाया था आपके बाल damage हुए या नहीं या फिर आप करवाने की सोच रहे हो क्योंकि आपके बाल बहुत ज़दा dry और damage हो गए है तो जल्दी से comment में लिख डालो साथ ये भी लिखना कि आज की वीडियो कैसी लगी तो आईए जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं तो आईए दोस्तों स्टार्ट करते हैं घर में केरेटिन ट्रीटमेंट आप कैसे करोगे केरेटिन ट्रीटमेंट का first step है हेयर ओलिंग करेंगे हम वो भी केरेटिन हेयर ओल से इसके लिए मैं यूज करूंगी ये वाला हेयर ओल ये हेयर ओल है Good Wipes brand का keratin hair oil जो कि काफी affordable range में आता है बिलकुल भी costly नहीं है और ये oil especially dry, frizzy और damaged बालों के लिए बना है तो इस oil को मैं कटोरी में थोड़ा सा लूँगी और अपने scalp पे लगा के हलके हाथों से मसाज करूँगी और hair length पे भी लगाऊंगी इस oil की खास बात ये है इसका main ingredient है keratin यानि की protein जो कि हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि हमारे बाल भी keratin यानि protein से मिलके बने होते हैं दोस्तो इस oil और shampoo का link मैंने नीचे description box में दिया है तो चेक करना ना भूले, discount पे इस time मिल रहा है मिक्सिंग जार में आप डाल लीजिए और इसके बाद आप इसमें डालेंगे लगबग 5-6 चमच दही और दही डालने के बाद आप इसमें डालेंगे एक अंडा जिसमें आपको egg yolk, egg white दोनों डालने हैं अगर आप नहीं यूज करते हो egg तो आप skip भी कर सकते हो और फिर आपको इसको इसमें पीस लेना है इसका fine paste बनाना है पीसने के बाद आपको एक पतले कपड़े चलनी से इस paste को चानना है जिससे की बनाना के जो pieces होते हैं छोटे-छोटे वो अच्छे से निकल जाएं आपके बालों में ना फसें इसके बाद आपको इसमें एक चीज और डालनी है इसमें आप डालिए दो चम्मच पेसन क्योंकि ये hair mask बहुत जादा liquidy है रनी है तो इसको थोड़ा थिक करने के लिए हम पेसन यूज़ करेंगे इस hair mask को बनाने के लिए आप अपनी length के हिसाब से बनाना लीजिए मेरे बाल लंबे हैं तो मैंने one लिया है अगर आपके medium या short हैं तो आप half बनाना भी ले सकते हैं इसको अच्छे से mix करके इसको एक paste form में आप बना लीजिए paste तो नहीं बनेगा थोड़ा liquidy रहेगा तो इसको जब आप तयार कर लोगे फिर आप इसको अपने बालो की length में apply करो इस hair mask में हमने जितने भी ingredient डाले हैं वो सब protein rich हैं तो ये hair mask एक बन गया है protein rich hair mask जो की हमारे dry, frizzy, damage बालो को सही करने में मदद करता है बालो में shine लाता है बालो की texture को ठीक करता है तो इस hair mask को आप अपने length पे लगाईए और फिर आप इसको 20 minute तक के लिए छोड़ेंगे आप चाहें तो अपने head पे यानि अपने सर पे polythine wrap कर सकते हो या फिर shower cap भी लगा सकते हो जिससे की ये सूख ना जाए तो 20 minute तक इसको रखिए दोस्तों ये hair mask थोड़ा liquidy होता है रनी होता है तो अगर आप बहुत जादा lazy हो आपको बाल धोने में शैंपू करने में बहुत जादा problem होती है तो मैं आपको recommend करूंगी कि इस hair mask में आप बनाना एड़ ना करें और इसको hair mask को अच्छी तरीके से छान लीजिए चलनी से या किसी पतले कपड़े से क्यूंकि बहुत लोग के शिकायत या आती है कि बनाना जब भी हम यूज करते हैं तो हमारे बालों में वो अटक जाता है फस जाता है और ड्राइ होने के बाद ऐसा लगता है जैसे बहुत सारी डेंडर्फ हो गई है तो मैं आपको पहले से ही बता रही हूए चीज कि जैसे मैंने बताया है उसी तरीके से आप इस hair mask को बनाईएगा और इसको पहले पानी से दोईएगा उसके बार शैंपू करिएगा मैं आपको रिकमेंट करूंगी कि आप केरेटिन हेयर शैंपू ही यूज करें मैं यूज कर रही हूँ गुट वाइप्स प्रांड का केरेटिन हेयर शैंपू जो की बहुत जादा अच्छा है और इसका में इंग्रीडियन केरेटिन है और जो की केरेटिन ट्रीटमेंट के लिए बेस्ट है तो दोस्तो शैंपू करिने के बाद जब मेरे बाल ड्राइ हो गए तो उनका रिजल्ट ये था बिलकुल बाल सॉफ्ट स्मूथ महसूस करेंगे और अगर आप इसे एक महीने तक भी कर लोगे इस हेर मास को यूज तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलना स्टार्ट हो जाएगा क्योंकि DIY है थोड़ा टाइम लेती है तो दोस्तो ये थी मेरी आज की वीडियो आई होप आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक करिएगा शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ साथ ही कमेंट करके बताईएगा कैसी लगी आज की वीडियो और मुझे इंस्टाग्राम और फेस्बुक पेज़े फॉलो करिए और साथ अपडेट्स के लिए आप मुझे वाँ मैसेजिस भी कर सकते हो डारेक्टली तो मैं आपके रिप्लाई देने की कोशिश करूंगी और दोस्तों अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हो तो चैनल जल्दी से सब्सक्राइब कर लो जिससे की मेरी आने वाली वीड वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई और टेक केर